नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों एवं भैया बहनों तथा समस्त विद्यार्थियों, मैं आपका अपने इस कक्षा नौ दस की एसएसटी की क्लास में बहुत बहुत स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ। मैं आज आपको एनसीईआरटी पुस्तक के माध्यम से जो विश्व के समस्त घटनाओं को आप पढ़ते चले आ रहे हैं, उसी तरीके से इसमें आप भारत की स्थिति के बारे में समझेंगे, जो कि भौगोलिक स्थिति के बारे में आप समझ पाएँगे। चलिए प्रारंभ करते हैं भारत के उत्तरी मैदान के बारे में। जो भारत का उत्तरी क्षेत्र है, भारत की स्थिति उत्तरी क्षेत्र में किस प्रकार से है उसके बारे में समझते हैं, जो कि आप चित्र के माध्यम से देख पा रहे हैं। जो यह दूसरा लेसन है कक्षा नौ का पर्यावरण दूसरे लेसन में आप समझ पा रहे हैं। ये चित्र आप देख पा रहे होंगे कि इसमें पूरा पूरा वर्णित किया गया है कि भारत का कौन सा क्षेत्र किस क्षेत्र में आता है और कौन कौन सी नदियाँ हैं, कौन कौन से पर्वत तथा पठार हैं, पहाड़ हैं, पर्वत श्रेणियाँ हैं, सब इसमें आप देख पा रहे होंगे। इसी के तहत आगे बढ़ते हुए भारत के उत्तरी मैदान के बारे में आप समझेंगे, जो कि भारत का एक भौतिक स्वरूप आपको देखने को मिल रहा है, जिसमें हिमालय की पर्वत श्रृंखलाएँ, हिमालय का जो पर्वत है जिसका एक, एक महत्वपूर्ण चित्र आप देखिए देखने को मिल रहा होगा। हिमालय पर्वत श्रृंखला एक वलित पर्वत श्रृंखला, इसके बारे में आप समझ पाए हैं। उसके उसका एक विशेष चित्र आपको देख, देखने को मिल रहा है। इसको आप देखिए, ये बलित श्रृंखला को दिखाई दे रहा है। और उसके बाद आप देखिए मिजो पहाड़ियाँ, मिजो पहाड़ियों को आप देख पा रहे हैं, जो कि एक हरी भरी घाटी के रूप में आपको दिखाई दे रही है। पर्वत श्रृंखला भी देखने को मिल रही है इसमें। तो इस तरीके से आप इसको समझ पाएंगे कि हिमालय, आप समझ पाए होंगे कि उत्तर से लेकर पूर्व तक फैला हुआ है, इसमें आप समझ चीज़ें उसके बारे में समझ पाए होंगे। चलिए उत्तरी मैदान के बारे में समझते हैं। जो उत्तरी मैदान का निर्माण है, भारत का उत्तरी क्षेत्र है, उसके बारे में आप पूरा का पूरा अध्ययन करेंगे और समझ पाएंगे कैसे भारत के उत्तरी मैदान का निर्माण हुआ है। चलिए प्रारंभ करते हैं। उसके पहले आपसे एक निवेदन है कि आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को बहुत अधिक श्रेय देते हुए लाइक, सब्सक्राइब तथा शेयर करेंगे और अपने दोस्तों तक पहुंचाएंगे। चलिए प्रारंभ करते हैं। उत्तरी मैदान, उत्तरी मैदान तीन प्रमुख नदियों प्रणालियों सिंधु, गंगा एवं ब्रह्मपुत्र तथा इनकी सहायक नदियों से बना हुआ है। कहने का यथार्थ है कि यह उत्तर भारत का जो मैदान है, यह अवसाद से बना हुआ है, जिसमें सिंधु, गंगा एवं ब्रह्मपुत्र नदियाँ अपने द्वारा लाए गए दोआब से इसका निर्माण करती हैं और यहाँ पर यह एक मैदानी क्षेत्र है जो बहुत ही अधिक उपजाऊ माना जाता है, जो कि यह जलोढ़ मृदा से बना हुआ है। लाखों वर्षों में हिमालय के गिरिपाद में स्थित बहुत बड़े बेसिन द्रोणी में जलोढ़ों का निक्षेप हुआ, जिससे उपजाऊ मैदान का निर्माण बहुत अधिक मात्रा में हुआ। इसका विस्तार सात लाख वर्ग किलोमीटर के क्षेत्रफल में फैला हुआ है। यह मैदान लगभग 2400 किलोमीटर लंबा एवं 240 से अधिक चौड़ा देखने को मिलता है, जिसमें 340 किलोमीटर की चौड़ाई मुख्य रूप से मानी जाती है। इसमें क्या आप जानते हैं, क्वेश्चन करके दिया गया है कि ब्रह्मपुत्र नदी में स्थित माजोली विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है, जहां लोगों का निवास है। अगर यह प्रश्न आता है कि जो ब्रह्मपुत्र नदी में स्थित द्वीप है तो वह कौन सा द्वीप है, तो माजोली द्वीप है, जो विश्व में सबसे बड़ा माना जाता है। अब आगे आप समझें कि यह जो चौड़ाई है इस मैदानी क्षेत्र की वह 320 किलोमीटर है। यह सघन जनसंख्या वाला भौगोलिक क्षेत्र है। सघन जनसंख्या का अर्थ है कि बहुत ही घनी आबादी यहाँ की देखने को मिलती है। यहाँ की जो आबादी है बहुत कम नहीं है, बहुत घनी है, जो कि आप देख पा रहे हैं। ये बहुत ही घनी आबादी यहाँ की देखने को मिलती है, जो ये आप पूरा पूरा ये चित्र के माध्यम से देख पा रहे हैं। यह आपको दिखाया गया है चित्र में कि कुछ महिलाएं और कुछ बच्चे यहाँ पर कृषि कार्य को कर रहे हैं और कृषि कार्य से यह प्रदर्शित होता है कि यहाँ का जो जीवन है वह कृषि पर ही निर्भर देखने को मिलता है, जिसमें गेहूं, चावल, मक्का या अन्य फसलों का उत्पादन देखने को मिलता है। यहाँ की जो जलवायु है उसके बारे में बात करें तो बहुत ही कृषि के लिए अनुकूल मानी जाती है। अत्यधिक उत्पादन क्षेत्र के कारण इस मृदा में आप बात करें तो सबसे अधिक जलोढ़ मृदा, बांगर और खादर, जो कि नई और पुरानी मृदा के रूप में देखने को मिलती है, जिसमें इसको हम दोमट मृदा भी कहते हैं, जो कि बयालीस परसेंट क्षेत्रफल में देखने को मिलती है। आगे बढ़ते हैं, यह उत्तरी पर्वतों से आने वाली नदियां निक्षेपण कार्य में लगी हैं। नदी के निचले भागों में ढाल कम होने के कारण नदी की गति कम हो जाती है, इसके परिणाम स्वरूप नदीय द्वीपों का निर्माण होता है।
जब नदियाँ अपना जल ऊपर से नीचे की तरफ़ ढाल में ले जाती हैं तो पहले तो जल जब अधिक मात्रा में आता है तो वह बहुत ऊपर तक भराव पर जाता है, फिर धीरे धीरे वहाँ पर दोआब का निर्माण करता है, फिर वही जल जब धीरे धीरे कम होकर फिर से पुनः वापस नदियों में चला जाने लगता है तो वहाँ पर एक ढालदार निक्षेप का निर्माण होता है। ये इस तरीके से आप देख पा रहे होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। इस क्षेत्र के दुधवा राष्ट्रीय पार्क की स्थिति ज्ञात कीजिए। जो दुधवा राष्ट्रीय अभ्यारण्य है उसके बारे में कहा जा रहा है कि उसके बारे में जानकारी प्राप्त करना है, जो उत्तर भारत में ही देखने को मिलता है। उत्तरी मैदान का सबसे विशालतम भाग अभी हमने चर्चा किया कि पुराने जलोढ़ से ही बना है। वह नदियों के बाढ़ वाले मैदान के ऊपर स्थित है तथा वेदिका जैसी आकृति प्रदर्शित करते हैं। वेदिका यानी चारों तरफ़ से घिरी हुई आकृति को वेदिका कहते हैं। इस भाग को भांगर के नाम से भी जाना जाता है। इस क्षेत्र की मृदा में चूनेदार निक्षेप पाए जाते हैं। अभी हमने आपसे चर्चा किया कि अवसाद, जिसको हम अवसादी शैलों से घिरा हुआ मानेंगे कि एक के बाद एक उसमें नदियों के द्वारा लाए गए जल से एक परत बनती चली जाती है, जिसमें चूनेदार चीज़ें कुछ प्राप्त होती हैं, जो कंक्रीट रूप में हम उसको कह सकते हैं या कंक्रीट भूमि कह सकते हैं। बाढ़ वाले मैदानों के नए तथा युवा निक्षेपों को खादर कहा जाता है। खादर यानी जो पुराना है उसको तो हम बांगर कहेंगे, और जो नया है, नया निक्षेप वहाँ पर एकत्रित होता है उसको हम खादर कहते हैं। इनका लाभ प्रत्येक वर्ष पुनर्निर्माण से होता है, इसलिए ये उपजाऊ होते हैं तथा गहन खेती के लिए आदर्श माने जाते हैं। कहने का अर्थ है कि हमारा जो ये कछारी क्षेत्र है उत्तर भारत का, जो जल जलीय नदियों के किनारे देखने को मिलता है, वहाँ पर कृषि योग्य अधिक से अधिक उपजाऊ भूमि पाई जाती है। और चारों तरफ से जब जल से घिरा हुआ है तो उससे यह देखने को मिलता है कि यह पूरा का पूरा हम एक उदाहरण लें अगर तो इसमें चर्चा करें तो हम आपको बताएँगे कि हमारा जो ये भारत देश है, इसका उदाहरण नदियों के किनारे बसे होने से है। जिस तरीके से मिस्र की सभ्यता की बात करें तो वहाँ पर नील नदी के द्वारा उसका पुराना नाम गंगा है, परंतु उसको नील की खेती। तो जिस तरीके से हमने आपसे चर्चा किया कि पूरा का पूरा जो यह क्षेत्र है, एक उदाहरण के तौर पर देखें तो पूरा का पूरा अगर हम एक मिस्र की सभ्यता का चर्चा करें तो उसमें नील नदी जो ज़्यादा देखने को मिलती है। तो नील नदी का जो बहाव है जल का, वह मिस्र के किनारे तटीय क्षेत्रों में आ जाता है, जिस पर वहाँ के लोग खेती करते हैं और खेती करने के उपरांत यह देखने को मिलता है कि वहाँ बहुत अधिक मात्रा में नील की खेती करने से उनका एक अहम भूमिका देखने को मिली और अहम भूमिका से उनका व्यापार बढ़ता चला गया और प्रगति के मार्ग पे पहुँचे। इसलिए उस नदी को पूर्व में तो गंगा कहते थे, परंतु उसे इस नाम से जाना गया। तो इस तरीके से आप समझ पाए होंगे कि ये जो हमारा उत्तरी भारत है या उत्तरी क्षेत्र है, यहाँ का पूरा का पूरा भाग दोआब क्षेत्र कहलाता है, जो कि एक मैदानी क्षेत्र है जो नदियों के द्वारा ही बना हुआ है। अब हम आप चर्चा करेंगे प्रायद्वीपीय पठार के बारे में। अभी उसके पहले आपने जो हिमालयी पर्वत श्रृंखलाओं के बारे में पढ़ा, उसके बाद आप प्रायद्वीपीय पठार के बारे में पढ़ेंगे, उसके बाद प्रायद्वीपीय पर्वत श्रृंखलाओं के बारे में पढ़ेंगे। चलिए प्रायद्वीपीय पठार के बारे में चर्चा करते हैं। तो इसके बारे में आप समझेंगे कि जो प्रायद्वीपीय पठार है एक मेज की आकृति वाला है, जैसे हमने पूर्व में भी चर्चा किया और आप चित्र में देख भी पा रहे हैं कि इसका जो जब शुरुआत में हमारा जो हिमालय पर्वत है उसका निर्माण हो रहा था, जैसे कि हमने पूर्व में चर्चा किया कि गोंडवाना लैंड जो था वह तैथीस सागर में जाकर एक भूमि थी, अंगारा लैंड, दो लैंड थे। तो बहुत समय पहले वह धीरे धीरे अपक्षय तथा अपरदन की क्रियाओं द्वारा जब उसमें समाहित हो गए तो वहाँ पर हिमालय पर्वत का निर्माण हुआ और उसका कुछ भाग जब टूट कर एक दूसरे भाग में अपक्षयित होकर मध्य भाग में देखने को मिला, तो उसे हम कह सकते हैं कि अधिक से अधिक मात्रा में उसे कहा क्या गया, उसे यह कहा गया कि यह एक प्रायद्वीपीय पर्वत श्रृंखला है। उसको प्रायद्वीपीय पर्वत श्रृंखला के नाम से घोषित किया गया। तो यह आप प्रायद्वीपीय पठार के बारे में समझेंगे। प्रायद्वीपीय पठार एक मेज की आकृति वाला स्थल है जो पुराने क्रिस्टलीय आग्नेय तथा रूपांतरित शैलों से बना हुआ है। यानी पठार का अर्थ है पर्वत से ही उसका एक दूसरा रूप देखने को मिलता है। तो यह गोंडवाना भूमि के टूटने जैसे भी चर्चा किया कि अपवाह के कारण बना तथा यहाँ यही कारण है कि यह प्राचीनतम भूभाग का एक हिस्सा है। इस पठारी भाग में चौड़ी तथा छिछली घाटियाँ एवं गोलाकार पहाड़ियाँ देखने को मिलती हैं। इस पठार के दो मुख्य भाग हैं, मध्य उच्च भूमि तथा दक्कन का पठार। यानी इस, इसका जो एक उदाहरण के तौर पर देखें तो एक मुख्य भाग देखने को मिलता है जिसको हम दक्कन का पठार कहते हैं। इस पठार के यह दो भाग हैं जिसमें से मध्य भूमि, उच्च भूमि तथा दक्कन का पठार। तो नर्मदा नदी के उत्तर में प्रायद्वीपीय पठार का वह भाग जो जो कि मालवा के पठार के अधिकतर भागों में फैला है, उसे मध्य उच्च भूमि के नाम से जाना जाता है। विंध्य श्रृंखला दक्षिण में सतपुड़ा श्रृंखला तथा उत्तर पश्चिम में अरावली से घिरी है। पश्चिम में यह धीरे धीरे राजस्थान के बलुई तथा पथरीले मरुस्थल से मिल जाता है। यानी ये पश्चिम में जाते समय होता क्या है कि राजस्थान का जो क्षेत्र है वो बहुत अधिक मात्रा में मरुस्थलीय है, तो इसलिए उस क्षेत्र से पथरीला जहाँ पर जल की मात्रा बहुत कम पाई जाती है उससे धीरे धीरे एकजुट हो जाता है और उसमें घुल मिल जाता है एक प्रकार से हम कहेंगे, क्योंकि वह बलुई क्षेत्र है, मरुस्थलीय क्षेत्र जिसको मरुभूमि जहाँ पर बहुत अधिक मात्रा में उपजाऊपन कम देखने को मिलता है। तो इस प्रकार से आप समझ पाए होंगे। इस क्षेत्र में बहने वाली प्रमुख नदियाँ हैं चंबल, सिंध, बेतवा तथा केन। ये प्रमुख नदियाँ जो ग्लेशियर से का रूप ही देखने को मिलती हैं, बहती हैं। केन दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की तरफ बहती है। इस प्रकार वे इस क्षेत्र की स्थिति है, इस क्षेत्र की ढाल को दर्शाती हैं। मध्य उच्च भूमि पश्चिम में चौड़ी लेकिन पूर्व में संकीर्ण है। इस पठार के पूर्वी विस्तार को स्थानीय रूप से बुंदेलखंड तथा बाघेलखंड के नाम से जाना जाता है। इसके और पूर्व के विस्तार को दामोदर नदी द्वारा अपवाहित छोटा नागपुर का पठार, जो कि झारखंड के क्षेत्र में आप देख पाएंगे, बहुत अधिक मात्रा में प्रसिद्ध देखने को मिलता है छोटा नागपुर का पठार। ये बहुत ही अहम प्रश्न है और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि छोटा नागपुर का पठार जो है वह किस प्रकार का है, तो आप बताएंगे कि यह प्रायद्वीपीय पठार का एक भाग है जो झारखंड बिहार से सटे हुए क्षेत्र में देखने को मिलता है। आगे है दक्षिण का पठार एक त्रिभुजाकार भूभाग है जो नर्मदा नदी के दक्षिण में स्थित है। नर्मदा नदी का एक भाग है जो कि अगर हम बात करें कि नर्मदा नदी का उद्गम किस क्षेत्र से हुआ है तो आप बताएंगे प्रायद्वीपीय पठार पर्वत श्रृंखलाओं से ही नर्मदा नदी का एक प्रादुर्भाव हुआ है। तो उसको हम एक स्थिति के रूप में देखेंगे जो त्रिभुजाकार है। उत्तर में इसके चौड़े आधार पर सतपुड़ा की श्रृंखला देखने को मिलती है। जो सतपुड़ा अभी मैं आपको इस चित्र में दिखा रहा हूँ, जिसमें आप पूरा का पूरा पूर्व में देख पाए होंगे पूरा का पूरा सतपुड़ा, जिसमें आप देख रहे हैं कि नर्मदा नदी, ये सतपुड़ा की श्रृंखला आप देख पा रहे हैं, विंध्य श्रेणी को देख पा रहे हैं, जो कि मध्य प्रदेश के कुछ भाग में देखने को मिलता है। और अभी हमने थोड़ी देर पहले आपसे चर्चा किया छोटा नागपुर का पठार, तो चित्र में देखिए कि छोटा नागपुर का पठार आपको दिखाई दे रहा है, विधिवत तरीके से दिखाई दे रहा है। और यह कहाँ पर है, तो झारखंड तथा बिहार के क्षेत्र में आपको देखने को मिल रहा है। अब इसमें और भी चीज़ें हैं, सतपुड़ा श्रेणियाँ हैं, महादेव पहाड़ियाँ हैं, और, और आगे हम बढ़ते हैं तो नर्मदा नदी जो कि यह विंध्याचल की श्रेणी से भी आगे निकली हुई है।
और आगे जाकर यह ताप्ती नदी से मिली हुई है और महादेवी पहाड़ियों से भी इसका घिराव देखने को मिलता है। दक्कन का पठार जो कि महाराष्ट्र से आप देखिए कि तीसरे नंबर का एक पठार है। पठारों में एक ये प्रमुख रूप से देखने को मिला दक्कन का पठार। तो ये आगे चलकर आप देखेंगे कि जो पूर्वी घाट है उसमें भी कुछ पर्वत श्रृंखलाएं देखने को मिलती हैं। आगे पश्चिमी घाट है उसको आप देख पा रहे हैं। तो इस तरीके से पूरा का पूरा गिर श्रेणियाँ ये पूरा उत्तरी से दक्षिण की तरफ जाने पर प्रायद्वीपीय पठारों में आप सब देख पा रहे हैं। कोंकण ये चित्र में दर्शाने के लिए, समझाने के लिए दिया गया है। जो पठारी क्षेत्र है या जो प्रायद्वीपीय क्षेत्र है उसको दर्शाने के लिए उसका क्रमांक दिया गया है, जिसको आप समझ पा रहे हैं कि पहला उत्तर की तरफ आपको देखने को मिल रहा है, दूसरा उससे थोड़ा मध्य में आने के बाद देखने को मिल रहा है उत्तर की तरफ ही, तीसरा आपको देखने को मिल रहा है कि जो दक्कन का पठार का क्षेत्र है। इस तरीके से चौथा आपको देखने को मिल रहा है जो गुजरात से थोड़ा राजस्थान भारतीय महामरुस्थल के क्षेत्र में देखने को मिल रहा है, जहाँ पर अरावली पर्वत श्रृंखला देखने को मिलती है। मालवा का पठार ये इसी क्षेत्र में आप देख पा रहे हैं, जो चंबल नदी के आसपास में आप देख पा रहे हैं। माही नदी से थोड़ा आगे चलकर आप देख पा रहे हैं कि विंध्याचल की श्रेणी देखने को मिलती है, ताप्ती नदी। तो इस तरीके से आपका नीलगिरी पहाड़ियों में अगर आप नीचे चलाएं तमिलनाडु के क्षेत्र में चले जाइए तो कावेरी नदी से आप देख पाएंगे कि पूर्वी में देखने को मिल रहा है। ये समस्त बातें कृष्णा नदी, गोदावरी नदी, ये सब आप देख पा रहे हो चित्र के माध्यम से। और ऊंचाई की बात करें तो 1200 से ऊपर इसकी ऊंचाई देखने को मिलती है, जो अधिक कत्थे रंग का आप देख पा रहे हैं, जो अधिक कत्थे रंग का देख पा रहे हैं, यह समुद्र तल से है। और 600 से 1200 मीटर की ऊंचाई पर आपका ये थोड़ा सा उससे लाइट कलर में देख पा रहे हैं, और उससे 300 से 600 मीटर की ऊंचाई पर जो उससे थोड़ा लाइट है और एकदम लाइट 300 मीटर की ऊंचाई पर देखने को मिल रहा है। पर्वत श्रेणियों को नीली कत्थे लाइन से दर्शाया गया और नीली रंग से नदियों को दर्शाया गया है। तो अन, अनाई मलाई, अनाई मुड़ी या दो हज़ार छः सौ पंचानवे मीटर की ऊंचाई पर है, जो कि इसकी एक पर्वत श्रृंखला है कार्डामम पहाड़ियाँ, जो इसमें आप देख पा रहे हैं। तो इस तरीके से आप समझ पाए होंगे और इसके आगे आप समझेंगे आप कि कैसे चीज़ों का कैसे चीज़ों को आप समझेंगे। तो इस तरीके से आप समझ पा रहे हैं कि भारत का जो पर्वतीय क्षेत्र है उसके बारे में, प्रायद्वीपीय क्षेत्रों के बारे में समझ पा रहे हैं, जो कि छोटा नागपुर से अलग होते हुए आप समझ पाएंगे कि पश्चिम से पूर्व की ओर तीन महत्वपूर्ण श्रृंखलाएं गारो, खासी तथा जयंतिया हैं। दक्षिण के पठार के के पूर्वी एवं पश्चिमी सिरे पर क्रमशः पूर्वी तथा पश्चिमी घाट स्थित हैं। पश्चिमी घाट पश्चिमी तट के समांतर स्थित हैं, वह सतत हैं तथा उन्हें केवल दर्रों के द्वारा ही पार किया जा सकता है। भारत के भौतिक मानचित्र के थाल घाट, भोर घाट तथा पाल घाट की स्थिति ज्ञात करें। ये ये आप मानचित्र में देख पाएंगे कि थाल घाट, भोर घाट तथा पाल घाट कहाँ देखने को मिलता है। तो इस तरीके से आप पश्चिमी घाट पूर्वी घाट की अपेक्षा ऊंचे हैं। पूर्वी घाट के 600 मीटर की औसत ऊंचाई की तुलना में पश्चिमी घाट की ऊंचाई 900 से 1600 मीटर है। पूर्वी घाट का विस्तार महानदी घाटी से दक्षिण में नीलगिरी तक है। पूर्वी घाट का विस्तार सतत नहीं है, ये अनियमित है। एक बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियों में इनके काटते हुए दिखाई दिया गया है। पश्चिमी घाट में पर्वतीय वर्षा होती है। यह वर्षा घाट के पश्चिमी ढाल पर आर्द्र हवा के टकराव के ऊपर उठने के कारण होती है। पश्चिमी घाट को विभिन्न स्थानीय नामों से भी जाना जाता है। पश्चिमी घाट की ऊंचाई उत्तर के दक्षिण की ओर बढ़ती जाती है। इस भाग के शिखर ऊंचे जैसे अनाईमुडी दो हज़ार छः सौ पंचानवे मीटर तथा टोडा बेटा दो हज़ार छः सौ तैंतीस मीटर। पूर्वी घाट का सबसे ऊंचा शिखर महेंद्रगिरी एक हज़ार पाँच सौ मीटर है। पूर्वी घाट के दक्षिण पश्चिम में सेवरा तथा जावेडी की पहाड़ियाँ या स्थिति है। उंगा मंगलम जिसे ऊटी के नाम जाना जाता है तथा कोडाई कनाल जैसे प्रसिद्ध पहाड़ी नगरों की स्थिति मानचित्र में ज्ञात करना होता है। ये आपका प्रश्न है कि मानचित्र में इसको हम समझ पाएंगे, ये होमवर्क के रूप में है। प्रायद्वीपीय पठार की एक विशेष यह पाई जाने वाली काली मृदा है जिसे दक्कन ट्रैप के नाम से जाना जाता है। इसकी उत्पत्ति ज्वालामुखी से हुई है, इसलिए इसके शैल आग्नेय हैं। वास्तव में इन शैलों का समय के साथ अपरदन हुआ है जिससे काली मृदा का निर्माण हुआ। अरावली की पहाड़ियाँ प्रायद्वीपीय पठार के पश्चिमी एवं उत्तरी पश्चिम किनारे पर स्थित हैं। ये बहुत अधिक अपरदित एवं खंडित पहाड़ियाँ हैं। ये गुजरात से लेकर दिल्ली तक दक्षिण पश्चिम एवं उत्तर पूर्व की दिशा में फैली हुई हैं। ये पूरा का पूरा जो आप समझ पा रहे हैं, जो चित्र में हमने आपको दिखाया, सब का सब इसी में आपको दर्शाया गया है। जो चित्र आप देख पा रहे हैं पूरा का पूरा इसमें हमने आपको बता दिया एक बार में, इसको आप समझ पाए होंगे। आगे हम आपको मरुस्थलीय क्षेत्रों के बारे में वर्णन कराएंगे, जो प्रायद्वीपीय के बाद आप मरुस्थलीय भारत के मरुस्थलीय क्षेत्रों को समझेंगे। तब तक आप इसका अध्ययन करते रहें और इस चित्र का अध्ययन करें, समझें, जानें और इसमें समस्त चीज़ों का वर्णन किया गया है। तब तक इसका अध्ययन करते रहें और लाइक शेयर करते रहें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।